शू शे आयुर्वेदिक उपचारों आविशनी चर्चा करी वैद राजल शुकले साथे राजल बीन स्वागत से आपनो प्रटीव मनमा राजल बीन खास करीने जी आयुर्वेदिक उपचार होई से शू फर्क परतो है से आना थी आने किटला उप्योगी नीवरता होई से आयुर्वेदिक उपचार मा आपड़े जिन क्लिपिंग्स मा जो युवेदिते गुटन नो दुखावो होई और को इन ओपरेशन करावू होई डॉक्टरे कीदू होई पन घणीवा खते पैसानी तकलिफ होई घणीवा खते एवो फोबिया होई डर होई के मोने कही तकलिफ थासे तो घणीवा डायबिटिस ना पेशन्ट होई पर एमा खास करी ने घुटन मा लचकावी जवी पग खाड़ा मा पड़ी जवो पच्छी वजन वदारे होवा थी घुटन उपर वजन आवू एना लीदे जे घुटन ना मसल छे एना उपर अने ए सांधी उपर थोड़ू प्रेशर आवे अने तियां सोजो आवे इस सोज ना हिसाब दुखावो थाए कायम जेने घुटन नो दर्द रहतो है जे बेनों ने खास करी ने शियाडों आवे तेरा अचाना कज घुटन मा दर्द ऊब हो था था अने अनु कारण चने शियाडा नी ठंडी आम तो गणी शगाए घनी मकत डिलीवरी पश्चात पन बेनों अने अनु कारण रोकवा माटे खास करीने स्लीपर्स पेरवाज होई है जेती सुचे कि शियाडा माँ खुला पगे फरवा थी पग द्वारा जे ठंडी लागे ना लागे श्रेयाबेन अमदावाती प्रश्ण पुछवा मांगे जे आपड़ेमनों प्रश्ण जाने लेए अने इना उपर कोकम नो घी लगावी अने मुझा पैरी लेवा जी तेजल बेन पर प्रश्ण पुछवा मांगे जे जी तेजल बेन जनाओ आपनों प्रश्ण सूचे मारो प्रश्ण ए छे कि मारे मने डायाबेटेस चे अने मने बिल्कुल मतलब हमके हम इतलों बजोना थी मारो बसोने पंदर छे प्रहना माटे कोई अवो आयर्वेदी कुप्चर खरो के जे मारे आम नॉर्मली टेबलेट करता मारे आना थी माने मती जाए पहला तो तम्हें रोज चालवा जाओ रोज सवारे उठीने तरत अने रात रे जम्याँ पाची जेती रात नू जुमभानू छे ए तमारा बोडी नी अंदर शुगर नू लिवल नावर धारे अने सवार मां आमळा अने हर्दर ने सम भागे लो अने रोज सबजी मां कारे प्राजल पेन खास करी ने जारे आयरुवेदिक उपचार नी आपने वाद करी रहा ची एवो कई उपचार छे कि जेना द्वारा बहनों ने वर्षों ना वर्षों ती कदाच घुटर नो दुखावना आवी शके पहला तो वजन ओच हू राखो ए आपड़े उपचार मां गणी लेवू पड़े कारण कि जो वजन जो बेनों नू वधारे हशे तो आतकलिफ्त हशे अने जिकना एक बीजी हूं एक नानक ली सलाप हो कि आपड़े घौण नो लोट ले घौण दढ़ावी ने लोट करिये तो 800 ग्राम रागी औने 500 ग्राम सोया इले सोया मनों प्रोटीन अने रागी नों कैल्शियम बनने खुब मदद रूप थाए चा जथी बेनों ने जी अस्ट्रोपकोरस इसनी तकलिफ चेमा थी बचावी शकाए चाए जी विशाल भाई प्रशन बूचाओ मांगे चे राज विशाल भाई तामारी मुम्मे नी उम्मर छे ने पहला तो यहमनों उमर और वजन ने ध्यान मां लेव पड़ शे अने ए पच्छी जी आपड़े प्रक्रिया जो ही जानू संधी नी एक कराब वा थी यहमने ऑस्ट्रियो आर्थ्रेटिस मां बहु सारों फेर पड़ से जन पर कई डाइग्नोसिस थाए छे एना उपर थी ट्रिट्मेंट पसंद करवी पड़ से पन जानू बस थी चोकस फाइदो करशे अपना साथी नी चर्चाने जारीज राखेशू आपके विरितना कारजी राख्षू आयरुवेधी कुपचार द्वारा अविशनी चर्चा करी रहाजे आपड़ी साथे वहिद राजल शुकल ऍशीद्वर बिन शुर्पाबिन कैप्रस्ण पुछा मांगेजे आपड़ीमनो प्रस्ण जानी लेजी जणाओ आपनू प्रस्ण सूछे शुलपाबिन आपनू प्रस्ण जणाओ दिलिवरी पच्छी पेडु उतरवा माटे फेला तो पस्ची मुदानासन नामनो योगासन कराई जे थी पेडुमा दकलिफ ओची पड़े औने रोज सुरियन मस्कार कराई जेना थी पण पेडु नीजे चरबी छे एने ओची करी शगाई अने खावा मा रोज रात रे एक चमची पलालेली मेथी लाई अने सवारे एना पाणी साथे ज मेथी ने चावी जवाद थी पण पेडु नीजे चरबी ओची थाई जाशे राजले न अत्यरे हाल तो अपड़े घुटन ना दरदनीजो चरचा करी है तो घुटन नो जे तरद था तो है शी आड़ा मा आना माठी मीजा अन्या काया काया उपचार होई शेकी के जेना थी फाइदो था जी शेके छे जिगना एमा एव छे के एक अत्यारे शी आड़ा मा खास करीने जे गुटन नो तुखाओ ठंडी था तो है जे एमा नाडी स्वेध करीने जे आपड़ पहला प्रोग्राम मा एक वखत बतावे तो नाडी स्वेध मा एवू है के कुकर जीवी रचना नी अंदर लसन दश्मूल अने एनी वराड लेवा मावे तले सीटी नी जग्याए एक पाइप लगावा मावे अने नाथी वराड लेवा मावे ए आखा शरीर पर वराड लेवा नो एनने स्वेधन केवा याने बहुच अने नाडी स्वेध आपया पाछी जी आपड़े बताविवे प्रमाणे जानू बस्ती नी जी ट्रीटमेंट छे एक खूब फाइदो करती हो जी एक कॉलर्स आपने साथे जोड़ाया चे आपड़े तिमनों प्रश्णा जानी जी जणाओ आपनों प्रश्णा सूछ जी आ शियाडा माँच जो शर्दी थती होय तो नास प्लेइन वाटर नो ए लेवो खूब जरूरी बने छे अने एमा खास करी ने तमें लसं नाखे शको और अजमो नाखे शको एनी भाप लेवा थी शर्दी मां राहत थती होय छे अने आयुर्वेद मां नजिक ना वैद पासे जाइने नस्य कर्मनी ट्रिटमेंट छे जी नाकमा टीपा नाखवा पन आउश दी युगते टीपा होय छे अने ए आखी पद्धती कोई पन आयुर्वेदिक डॉक्टर पासे जाइने करा भी जरूरी बने बिल्कुल राजल बिन आपना पासे दिहा जुगाणी बधी भाहितियों हूँ लैश आयुर्वेदिक उप्चार थी शूंशू फाइदो था इश्रके से अविशनी चर्चा करे रहा है शे वाइद राजल शुक्ल साथे राजल बिन जोती बिन प्रश्ण पुछवा मांग आपको शालमली कंटक बाजार में से लेके उसको दही में मिलाके हरोज सुबह में मलाई के साथ लगाने से आपके डाग भी चले जाएंगे और आपके जो ऑईली स्कीन है वो न्यूट्रलाइज बनने लगेगे राजल बिन थोड़ीक बाद अपड़ी स्कीन केर पर करिये तो कया कया बाद पत्वों होयाचे आईरुवेदीक मां के जिना द्वारा स्कीन ने सारोई वो फायदों थाई शके छे आम तो छेने आईरुवेद नी अंदर हर्दर ने खुब महत्वा आपिऊ कॉंपलेक्शिन्स माटे थाई ने परन हर्दर ना पीडाश पड़ता डाग पड़ी जतता होयाचे एकले खासकरी ने जिग्णा हूँ जेठी मत और चंदन ने संदर यानी द्रस्टीय दूद नी बहुझ प्रिफर करती हाँ चू अने एना थी खुब फाइदो था तो है जानीश आविशनी चर्चा करिया वैद राजल शुक्ले साथे राजल बिन तेजल बिन आपने साथे जूड़ाया चे अपने इमनों प्रश्न जानीश हूँ जी तेजल बिन जणाओ शू प्रश्न अने कालमेग बनने वस्तू पचास-पचास ग्राम लावी अने अर्थी अर्थी चम्ची रोज सवार मां घी ना बैटी पाना खीने पिवडावता जाओ कोई प्रकार नू लैक्सेटिवेट लेके टॉइलेट करावनारी दवा ना आपता आपने आप शो जे थी एनू लीवर सारू थाशे अने एना थी एने टॉइलेट मा फाइदो जणाशे करीमा मेंट प्रस्ण पूषों मांगे शेर जी करीमीन जणावश प्रस्टन आपनों градasan ने आपनों जाया ने शालमली मां आद्रपत रोज संदल नाया पच्छिता में लगाव शो तो तो मारे पिंपल्स पर नहीं थाई आने तुछा सारी पर रहे शे आजर बिन खास करें स्कीन मां तो घड़ा मेदा प्रॉब्लेम जता हो है पर जो डाक सकल नहीं आपड़े वात करिये अपूर्ती उंगने कारणे कहा है पर खास करें आयुर्वधिक मां वो खाय उपचार चाहिए कि जना थी डाक सकल दूर थे शकते हैं अने साथे साथे आयन जितलों वधारे कोई पर बीट चे पालक चे जिमा आयन कंटेंस वधारे चे ए सब जी लेवाती फाइदो थाए अने सुपरफेशल उपर थी जो ये तो वावडिंग नू स्क्रब आवे चे ए वावडिंग नू स्क्रब छे एने रेग्यूलर पंदर एक डिवस राउंड शिप मा मालेश करो तो एना थी बहु सारू पड़े चे पूर्वाबेन प्रश्ण पूछ वावडिंग नू स्क्रब आवे चे एना थी आज़ू बाजो मसाज करवू अने साथे साथे प्राणायाम करवाती कुफ वाइदो रहा चे डार्क सरकल मा राजल बिंग जी आयुर्वेदिक प्रेमियों शे तिमने शुकाय हो मांग शो त आयुर्वेदिक प्रेमियों ने आम तो मारे घणू के हो चे पन सम्वाई नो अभाव हो एटलाई पन टेम शेता हूं यह को के दरेक पोत पुतानी वर्शगांट ना दिवसे एक व्रुक्ष नो उचेर करें जी आयुर्वेदिक जी प्रुक्षों छे ओचाना थता जा या आपने उप्योग मा लही शक्येश है आयुर्वेदिक जी प्रुक्षों छे रसोडा मां बद्धी वस्तू जेलके मिथी छे ने उगती जी वस्तू हो छे नी अंदर कुमार पाठू छे लिंबडो छे जासुत नो फूल छे एजी पती वस्तू हो छे तमे कुंडा मां उगा जुदा जुदा रोगों मां बद्धी वस्तू बने छे अजल मिन बहनों ने कोई वो मैसेज आपी दो के आयुर्वेदिक उप्चार द्वारा ते हो पोता ने शरीर नी ते मज़े पोता नी तो अचानी पन कारजी राखे शके बहनों ने खास करी ने के वानू के रोज सव प्योग रोटली माटे करो आने खास करी ने खुश रहो कोई एक एक कल्लाक दिवस्त नो पोताना शौक माटे फाड़ो खुब स्वरस राजल बिन आप हमारी साथे चर्चा करी आयुर्वधिक उप्चार विशे आने खास करी ने बहनों ने जिरितनी आजे टिप्स बदल थैंक्स आप प्रिट्यूम बन वागाते बदल थैंकि जेगी